सभी किसान भाइयों को नमस्कार, सत श्री अकाल। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं जी। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे New Holland छत्तीस तीस टी एक्स प्लस। किसान भाइयों, ये ट्रैक्टर मॉडिफाई हुआ है Buttar tractor modification. In workshop जो बूटा ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन है, इन्होंने ये ट्रैक्टर मॉडिफाई किया है New Holland छत्तीस तीस। और आइए हम जानते हैं इस ट्रैक्टर के बारे में और कौन सा मॉडल है और इसमें क्या क्या मॉडिफिकेशन किया गया है, हम सर से जानते हैं संजीव जी से और उनसे बात करते हैं। जो हमारे किसान भाई हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को फॉलो करें। तो चलिए किसान भाइयों, स्टार्ट करते हैं वीडियो में। नमस्कार भाई साहब।
नमस्कार।
सर, पहले तो अपना नाम बताइए और अपनी फर्म का नाम बताएं।
सर मेरा नाम संदीप, मैं Buttar Tractor Modification तो ठीक है जी।
हाँ जी। जी
ਅਸੀਂ
सर, अब New Holland छत्तीस तीस के बारे में बताएं, इसमें क्या क्या हमने मॉडिफाई किया है, कौन सा मॉडल है, सबसे पहले मॉडल बताएं हमारे किसान भाइयों को।
सर ये 2002 मॉडल ट्रैक्टर है और मैन्युफैक्चरिंग इसकी 2002 की है और रजिस्ट्रेशन इसका तीन का है, क्योंकि ये ग्यारहवें महीने का है।
अच्छा जी। हाँ हाँ। अच्छा जी।
और इसमें क्या हुआ था, <clears throat> ये ट्रैक्टर ब्लू कलर में और ब्लैक चेसी में आया था।
हाँ जी, हाँ जी।
ये पहला ही मॉडल कन्वर्ट होके चेंज हुआ था 2003 के अंदर ये आया था।
ओके जी।
अब इस ट्रैक्टर के अंदर ये गंगानगर राजस्थान से है, जो इसके मालिक हैं, ओनर है।
अच्छा जी। अच्छा जी। ओनर है। हम्म, हम्म।
इसकी मॉडिफिकेशन में इस ट्रैक्टर के अंदर ओवरऑल काम हुआ है, जीरो से लेके।
अच्छा जी।
आप इसकी क्वालिटी के बारे में तो आप देखो, हम बोलेंगे नहीं, वो आपको सारा कुछ दिख ही रहा है, ठीक है सर।
जी जी।
लेकिन इसमें इंजन गियर से लेके सब कुछ ऑल ओवर वर्क हुआ है, अगले फ्रंट एक्सल से लेके पावर स्टीयरिंग से लेके। आप इस ट्रैक्टर की क्वालिटी के बारे में अगर नज़दीक से देखोगे तो आपको ये पता नहीं लग पाएगा कि ये ट्रैक्टर पेंट हुआ है या नहीं, ये ओरिजिनल है या पेंट हुआ है।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
ये ऑल ओवर ट्रैक्टर में आप रिव्यू में, वीडियो में भी देखोगे तो इसके बारे में इसका इंजन ओवरऑल हुआ है जीरो से लेके बिल्कुल नया, इसके अंदर क्रंक तक नहीं है, ठीक है जी।
अच्छा जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
गियर में पहले इसे सेंटर गियर में था, हाई लो मीडियम नहीं था।
हम्म। हाँ जी।
अब ये साइड गियर और हाई लो मीडियम कन्वर्ट हुआ है कंपनी के अकॉर्डिंग, जैसे कंपनी से आता है।
अच्छा, यानी कि पहले ये 2002 मॉडल हाई लो में था, अब सेंटर गियर में था, अब आपने क्या किया है, साइड गियर कर दिया और हाई लो मीडियम भी कर दिया।
हाँ, हाई लो सेंटर गियर था ये, अब ये साइड हाई लो मीडियम कर दिया, क्योंकि ये ऑन डिमांड कस्टमर की ये हाई लो मीडियम हो गया।
जी जी।
हाई लो मीडियम कंपनी के अकॉर्डिंग है, इसमें कोई कन्वर्टिंग नहीं है अभी, कोई ऐसा नहीं है अभी हमने किसी और का पुर्जा उठा के इसके अंदर लगा दिया।
बिल्कुल, वो बहुत बढ़िया किया सर।
ये जैसे कंपनी से आता था नए मॉडल में, जैसे तेरह चौदह में ये हाई लो मीडियम आया था, तो वही के अकॉर्डिंग कंपनी से पूरा का पूरा गियर ट्रांसमिशन इसका चेंज हुआ है।
अच्छा जी। हाँ हाँ। अच्छा जी।
अंदर सारा मैकेनिकल एज it is है। कल को कोई चीज़ ब्रेक डाउन आ जाए, टूट जाए, कुछ भी हो जाए, तो एजेंसी से लेके पार्ट्स हम डाल सकते हैं इसके अंदर।
हाँ हाँ। और सर जैसे कि हम बात करें, ये पावर स्टीयरिंग है?
हाँ, ये पावर स्टीयरिंग है, एज it is company है, जैसे कंपनी से आया था। एक एक चीज़ आप छोटी छोटी बैचिंग भी आप देखोगे इसकी, एज it is company है।
अच्छा जी।
देखो आप, ये बोस का मार्का इसके ऊपर दिखाई दे रहा है आपको।
बिल्कुल सर।
तो ऐसे ही ट्रैक्टर के अंदर कंपनी से भी ऐसे ही आता है और अभी अभी भी एज it is है।
और सर जैसे कि हम दे, देख रहे हैं ट्रैक्टर के इंजन में ये जो नट बोल्ट हैं इसके ऊपर येलो डॉट्स लगाए हैं ये हमारे किसान भाइयों को बताएँ।
ये कम हाँ ये कंपनी इन डॉट्स को देती है रिव्यू के लिए, चेकिंग के लिए।
जी।
जो जो भी पार्ट्स लूज है या कोई किसकी चेकिंग नहीं हुई है तो हर एक चीज़ की चेकिंग होके उसके बाद भाई ये बोल्ट टाइट है या नहीं है टाइट, अगर टाइट है तो चेकिंग के बाद इसको येलो मार्क दिया जाता है। भाई हाँ ये अपनी जो पीडीएफ से है हाँ ये ओके है।
यानी कि ये चेक हो गया है। बिल्कुल सर। और सर जो फ्रंट और बैक टायर है वो कौन से कौन से हैं?
इसमें फ्रंट में सात पचास सोलह है और पहले इसमें छः सोलह आते थे, अभी पीछे सोलह नौ अट्ठाईस है।
अच्छा जी। अच्छा जी। ठीक है जी।
ये कंपनी से ही आते थे इसके अंदर।
कंपनी से आते थे।
हाँ
बाकी किसान भाई आप बैक साइड से ट्रैक्टर के देख सकते हैं। बैक साइड से थोड़ा सा बताएँ हमारे किसान भाइयों को।
सर, ये ये आपका जो छत्तीस तीस डिक्शन में आता है, रिडक्शन टाइप आता है, इसके अंदर रिडक्शन के अंदर ट्रैक्टर जोर ज़्यादा लगाता है, इसीलिए रिडक्शन में होलैंड की क्वालिटी रिडक्शन के ऊपर है।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अभी इन्होंने स्टेट एक्सल भी निकाले हैं, लेकिन जो जो कामयाब है इसको ज़्यादा लोग कामयाब मानते हैं।
बिल्कुल सर। जो कामयाब है ट्रैक्टर वो इसी में ही है। पसंद करते हैं। हाँ जी हाँ जी।
जो 2003-4 में जो New Holland के मॉडल आए थे उनकी डीजल क्वालिटी के डीजल खर्चे के बारे में, तो इसीलिए कस्टमर इसको बेचना नहीं चाहते।
और किसान भाइयों, जैसा कि आप ट्रैक्टर के बैक साइड से देख सकते हो, हर एक स्टिकर का अच्छी तरह से बारीकी से ध्यान रखा जाता है।
बिल्कुल
और बात करूं मैं 2002 मॉडल में डबल डिस्ट्रीब्यूटर नहीं आए थे तो workshop वालों ने डबल डिस्ट्रीब्यूटर भी लगाया है और साथ में लीवर भी लगाया गया है।
हाँ,
सर और बताएं ट्रैक्टर के बारे में खासियत हमारे किसान भाइयों को।
इस ट्रैक्टर की डीजल एफिशिएंसी बहुत अच्छी थी और इसीलिए कस्टमर कोई भी इसको जिसके पास भी है वो सेल नहीं करना चाहते।
अच्छा जी। हम्म हम्म।
जिस जिसका ये ट्रैक्टर है उनके पास तीन चार ट्रैक्टर और हैं, लेकिन उन्होंने इसको इस ट्रैक्टर के ऊपर नए के बराबर पैसे लगे हुए हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
ये बोलने वाली बात नहीं है अभी इसमें ये लगा जी ये लगा जी, लेकिन इसमें नए के बराबर पैसे लगे हुए हैं, लेकिन चीज़ भी ऐसी ही है जैसे नई आती है कंपनी से।
अच्छा जी। जैसे नहीं आती है बिल्कुल।
आप नए के कंपैरिजन में इसके खड़े करके साथ में देखोगे तो एक भी चीज़ ऐसी नहीं मिलेगी आपको जो ए टू जेड। मैं खोल के थोड़ा दिखाता हूँ आपको।
जी बिल्कुल बिल्कुल सर।
ये देखिए, हर एक चीज़ की बैजिंग, हर एक चीज़ के bolt, connector, power steering, tank, कुंडा, कब्जा जो भी इसके अंदर लगा हुआ है, रबड़, एरो बोल्ट जो भी लगा है वो सारा कंपनी के अकॉर्डिंग लगा, ओरिजिनल।
कंपनी के ओरिजिनल चीज़ लगाई गई है।
हाँ बिल्कुल, आप इसमें कंपैरिजन नहीं निकाल सकते भी इसमें ये नहीं लगा उसमें ये लगा।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर बिल्कुल।
जी
तो सर जैसे कि जो हमारे किसान भाई अपने जो यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर देखते हैं वीडियो मॉडिफिकेशन की, तो कई हमारे किसान भाई कमेंट भी करते हैं अभी इस ट्रैक्टर पे कितना खर्चा आया, तो थोड़ा सा वो एक्सप्लेन कर सकते हैं?
जी सर, सर एक्चुअली कॉस्टिंग क्या है, कॉस्टिंग डिपेंड करती है काम के ऊपर। हम कॉस्टिंग का कंपैरिजन नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
कई कस्टमर क्या बोलते हैं, मेरे को जी ऐसा ट्रैक्टर चाहिए, लेकिन आप अपने ट्रैक्टर के साथ इसका कंपैरिजन नहीं कर पाओगे क्योंकि आपको नहीं पता आपके ट्रैक्टर में क्या डलना है और इसमें क्या डला है।
जी जी। बिल्कुल। जी जी।
इसके अंदर मान के चलिए आपके ट्रैक्टर में लाइटिंग डलती है, किसी में जाली डलती है, किसी में इंजन का काम होता है, किसी में नहीं होता है, किसी में गियर में एक बोल्ट डलता है, किसी में पूरा गियर का पार्ट्स डलता है तो आप प्राइसिंग कंपैरिजन नहीं कर पाएँगे एक दूसरे ट्रैक्टर के साथ।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अगर आपको कॉस्टिंग चाहिए तो आपको workshop विजिट करना पड़ेगा, एक बार ट्रैक्टर की वीडियो साथ में बना के लेके आएँ और आपको नियर बाई दस परसेंट अप और डाउन में आपको एक्चुअल एस्टीमेट मिल जाएगा।
जी। जी। मिल जाएगा। और जैसा कि किसान भाइयों सर ने बताया है ट्रैक्टर के बारे में, प्राइस के बारे में बताया है, तो पहले आप यहाँ पे विजिट कीजिए।
जी।
विजिट के कर जब करोगे आप तब आप ट्रैक्टर देखें यहाँ पे भी कैसे तैयार होते हैं ट्रैक्टर।
बिल्कुल। मैं आपसे एक बात, एक हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ना सर घर बैठे कंपैरिजन मत करें, एक बार हर workshop में विजिट करें और बाद में कंपैरिजन करें भी इसमें।
जी जी। बिल्कुल। बाद में क्या होता है सर, क्या किसान भाइयों को नुकसान होता है, फ़ोटो देख लेते हैं कोई और।
हाँ एक्चुअल चीज़ पता आपको। हाँ वीडियो
और यही जो हमारे सर हैं संजीव कुमार, उन्होंने भी यही बात कही है। और प्रताप सिंह जी हैं जो, वो उन्होंने भी, हाँ बड़े भाई हैं वो, वो उनकी भी बात यही है कि वो एक बार workshop पे आए, यहाँ पे विजिट करें, उसके बाद ही फैसला ले, ट्रैक्टर कराना ना कराना किसान भाई की मर्जी है, पहले देखें इनको।
पर बड़े भाई हैं प्रताप जी। हाँ ना कराना वो बात की हाँ खुद की, खुद का डिसीजन है, बिल्कुल।
तो किसान भाइयों जैसा कि आप देख सकते हो ट्रैक्टर बिल्कुल शानदार है जी। दोबारा फिर मैं रिपीट करना चाहूँगा, इसमें खासियत क्या है, 2002 मॉडल है, पावर स्टीयरिंग है और नया मॉडल है जो छत्तीस तीस में आता है टी एक्स प्लस, वो मॉडल दिया गया है। और सेंटर गियर था ये ट्रैक्टर, साइड गियर किया गया है, हाई लो मीडियम में किया गया है,
मटे इसमें जो पेंट है वो मेटेलिक है जो स्पेशल एडिशन में आ रहा है।
स्पेशल एडिशन। बाकी देख सकते हो पेंट की क्वालिटी देख सकते हो किसान भाइयों, ऐसा है जैसे कंपनी में से ये ट्रैक्टर का हम रिव्यू कर रहे हैं। बाकी सर जो हमारे किसान भाई दूर दूर से देख रहे हैं, विदेशों में भी बैठे होते हैं वो भी देख रहे हैं, और ये हमारी कंपनी में जैसे विजिट करें तो एड्रेस बताएं और एक फ़ोन नंबर बताएं ज़रूर।
बिल्कुल। सर Buttar Tractor modification के नाम से आप नेविगेशन पे एक बार लोकेशन ट्रेस करोगे तो आपको एक्यूरेट मिल जाएगी।
जी जी।
बार बार फ़ोन करने की पूछने की ज़रूरत नहीं है, आपको नेविगेशन पे एक्यूरेट लोकेशन मिलेगी।
जी। जी जी।
ठीक है, Monday to Saturday Sunday all seven days open है।
बिल्कुल ओपन है, यानी कि कोई भी हॉलीडे नहीं है।
ऐसा नहीं है भाई आप, हाँ कोई हॉलीडे नहीं है, क्योंकि ये जो workshop है ये घर पे ही है हमारी, और हाँ यहाँ कोई ना कोई रहता है।
और सर टाइम टेबल क्या रहेगा?
टाइम टेबल सर आपको नौ बजे से लेके पाँच बजे तक विजिट करनी पड़ेगी। उसके बाद लेट सवेर में कई बार हम भी थके होते हैं, काम करते हैं सारा दिन, तो शाम को हमें भी रेस्ट चाहिए। कई बार कस्टमर क्या करते हैं, रात को दस बजे एंट्री करते हैं, तो ऐसा ठीक नहीं है।
जी जी बिल्कुल
तो आप प्लीज़ नौ बजे से लेके पाँच बजे के बीच में विजिट करें।
जी, पाँच बजे तक विजिट करें, क्योंकि सारा दिन बहुत बड़ा होता है किसान भाइयों।
हाँ हाँ, और मैं एक छोटी सी और कस्टमर से हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, क्योंकि कई कस्टमर बोलते हैं सर जी फ़ोन पिक नहीं हो पाता है, फ़ोन पिक नहीं करते हैं।
बाकी आप देख सकते हो क्वालिटी। जी जी बिल्कुल सर। हम्म हम्म
मेरे पास जो नंबर है उसके ऊपर हर एक मिनट में एक कॉल है।
हम्म हम्म
आप प्लीज़ व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़िए, हम कोशिश करते हैं अभी हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई मिले।
रिप्लाई मिलेगा।
अगर आपको फ़ोन पे कुछ चाहिए तो कोई मैसेज चाहिए, कुछ पूछना है तो आप ट्रिप, मेरा मोबाइल नंबर मैं आपको देता हूँ, triple nine double one double nine seven one four.
जी।
निन्यानवे नौ सौ ग्यारह, निन्यानवे सात सौ चौदह, इस पर आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए तो आपको रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ जब भी फ्री होते हैं।
जी।
दिन में, क्योंकि यहाँ कस्टमर की विजिट रहती है तो दिन में बहुत कम रिप्लाई होता है।
तो जैसा कि किसान भाइयों संजीव सर ने बताया, बहुत अच्छी तरह से जानकारी दी हमारे किसान भाइयों को। जो ये नंबर इन्होंने दिया है, इस पे आपने क्या करना है, व्हाट्सएप मैसेज छोड़ना है। जो भी आपने तैयार करवाना है मॉडिफिकेशन के बारे में, कोई भी जानकारी लेनी है, आप व्हाट्सएप पे मैसेज दीजिए, उसका रिप्लाई आपको एक दिन में आए, दो दिन में आ जाएगा, ज़रूर आएगा, क्योंकि रिप्लाई ज़रूर करेंगे।
हाँ,
और कॉल मत कीजिए क्योंकि सारा दिन ये भी व्यस्त रहते हैं। और आप जी।
यहाँ कस्टमर विजिट रहती है तो जो कस्टमर 200 किलोमीटर से इतनी दूर यहाँ आया हुआ है तो वो कुछ पूछने के लिए आया हुआ है, चाहे वो एक घंटा ले, आधा घंटा ले, एक दो घंटे ले, तो उनको सेटिस्फेक्शन ज़रूरी है, ना कि फ़ोन को ज़रूरी है।
जी जी बिल्कुल। जी जी बहुत बहुत धन्यवाद सर आपने।
तो इसीलिए विजिट ज़्यादा करें तो फ़ोन पे कम एस्टीमेट लें।
हम्म हम्म।
जी।
तो बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे किसान भाइयों को आपके ट्रैक्टर के बारे जो मॉडिफिकेशन किया उसके बारे में बताने के लिए।
ओके सर।
तो किसान भाइयों, यदि वीडियो आपको ये अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को फॉलो करें।
जी thank you. बिल्कुल।
और ये वर्कशॉप का एड्रेस दोबारा फिर मैं रिप्लाई करूँगा, Buttar Tractor modification, गाँव हाबड़ी, जिला कैथल, हरियाणा में ये मॉडिफिकेशन है, वर्कशॉप है। और मैप में आप Buttar Tractor modification सर्च करोगे तो सीधा आपको यहीं पर लेके आएगा, लोकेशन मिल जाएगी।
लोकेशन मिल जाएगी आपको। हाँ।
तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी किसान भाइयों का, जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के लिए।
Okay, thank you sir.